राइट now मैं डिस्कस कर रहा हूँ डबल टावर। जैसे मान लो ना कि ये तुम्हारा ग्राउंड है, राइट, ये ग्राउंड हो गया अपना, ठीक है ना। ये एक आपका टावर ले लीजिए, ठीक है, और ये आपका एक बॉल है, और दूसरा एक टावर ये ले लो आप, ठीक है बच्चों, और ये आपका ये बॉल है, राइट। अब ऐसा मान के चलो ना कि ये जैसे कि आपको इसका जो फर्स्ट सेकंड का जो कवरेज है, ये मान लो फर्स्ट सेकंड, राइट, तो ये एक्स दिया हुआ है, ठीक है, और ये मान लो जो आपका कवरेज है लास्ट सेकंड, ठीक है बच्चों, तो ये दिया हुआ सेवन एक्स, ओके। और उसी तरह से इसमें जो देखो ये फर्स्ट सेकंड, इसकी जो कवरेज है एक्स, और इसमें जो लास्ट सेकंड का जो कवरेज है लास्ट सेकंड का वो दिया है इलेवन एक्स, राइट। अब तुमको इस टाइम, इसमें time of the fall T one है, इसमें टी टू है, और ये टोटल हाइट मान के चलो आप एच वन, राइट, और इसमें मान लो आप हाइट एच टू, ठीक है, टोटल है, तो ये निकालना है एच टू, ये निकालना है एच वन। तो अब बताओ इसको कैसे फाइंड करेंगे? तो देखो गैलीलियो जो ऑर्डर रूल लगाते हैं, बोलो फर्स्ट सेकेंड का कवरेज कितना है एक्स, ठीक है, तो अब नेक्स्ट सेकेंड में कितना कवर करेगा थ्री एक्स, फिर आपका अगला सेकेंड में कितना कवर करेगा फाइव एक्स, और लास्ट का कितना दिया सेवन एक्स। तो देखो ये one second one second one second one second, एक दो तीन और चार, तो बोलो कितना आ गया T is equal to four second, right. उसी तरह से इसमें लगा लो गैलीलियो ऑर्डर रूल, देखो ये फर्स्ट सेकेंड का कितना दिया है एक्स, ये आपका थ्री एक्स हो गया, ये आपका फाइव एक्स हो गया, ये हो गया सेवन एक्स, और ये नाइन एक्स, और ये हो गया आपका इलेवन एक्स, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच और छः, तो बोलो ये कितना हो गया छः हो गया। तो ये बात समझ में आ गया तुम लोगों को। और तुम अगर चाहते हो एच निकालना तो एच is equal to क्या होगा बोलो हाफ जी टी स्क्वायर, तो वन बाई टू, ठीक है बच्चों, और इंटू टेन, और टाइम कितना है फोर, तो इंटू सिक्सटीन स्क्वायर करोगे तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा एटी मीटर हो जाएगा। क्लियर हो रहा है? और सेकेंड वाले में टाइम कितना मिला है तुमको T two is equal to six second, right. तो इसमें देखो H is H two is equal to half into ten into thirty six, तो ये तुम्हारा फाइव, तो ये कितना हो गया वन एटी मीटर, ओके।